नमस्कार Mitra palmistry में एक फीमेल हाथ, इनको कुछ क्वेश्चन का बारे में कुछ खास जानकारी देने वाला हूँ, अंत तक जरूर रहिएगा। पहली इनका जो क्वेश्चन है वो था गवर्नमेंट चांसेस है कि नहीं। देखिए गवर्नमेंट चांस के लिए पहली एक रेखा तो देखना बहुत ज़रूरी होता है और वो है आपका सनलाइन। और एक दो नहीं, आपको हाथ में बहुत सारा सनलाइन मेरे को सुस्पष्ट रूप से दिख रहा है, इतना भी ख़राब भी नहीं है, बहुत अच्छा साइन है इसमें। तो अगर ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइन बन गया हो तो इसका मतलब है मल्टीपल इनकम का सोर्स आपका हाथ में ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है, पहली बात। दूसरा बात, किसी का अगर इतना अच्छा साइन हो, इतना अच्छा लाइन हो तो इनका govt job जरूर मिल जाता है। और उसका साथ लाख लाइन को थोड़ा बहुत देखना चाहिए, तो लाख लाइन भी बहुत अच्छा तरीके से चल रहा है और स्मूथली चल रहा है। दो एक रेखा ही काट गया है लेकिन ये इतना ज़्यादा परेशानी नहीं करेगा। तो इसका थ्रू मैं बोल सकता हूँ आपका जो govt job की जो चांसेस आपका हाथ में है सुस्पष्ट रूप से दिख रहा है। लेकिन इसका साथ साथ और एक क्वेश्चन है जो मैरिज लाइफ कैसे होगा, तो थोड़ा बहुत पहले डिटेल्स दे देता है, उसका बाद मैं एक एक करके डिटेल्स दूंगा। पहले आपका जो हार्ट लाइन है स्मूथली चल रहा है और इधर जाके रुका है, ये आपका हार्ट लाइन नहीं है, ये ऊपर की तरफ जो रेखा ही गया है ये हार्ट लाइन नहीं है, इसमें से काट के गया है। तो जो भी हो, ये जो हार्ट लाइन है इतना स्मूथली चल के जब गुरु माउंट तक गया होंगे तो इसका मतलब है आप फैमिली को ज़्यादा महत्व देंगे, पैसे से भी ज़्यादा, और फैमिली सब कुछ रहेगा आपका पास, क्योंकि इन लोग बहुत ज़्यादा फैमिलियर होता है, पहली बात। दूसरा बात, किसी का अगर सेम सिंगल रेखा के हार्ट लाइन हो जाए, हाथ में सिंगल रेखा के हार्ट लाइन होने का मतलब ये होता है जो इन लोगों का खुद का चूज का, खुद का चॉइस का लाइफ पार्टनर हमेशा हमेशा के लिए मिल जाता है और देखने में भी खूब अच्छा होता है, हैंडसम होता है। और एक बात देखिए, आपका जो ये जो प्लेस है ये मीडियम पोजीशन का है, तो ज़्यादा नेगेटिविटी नहीं रहेगा और ज़्यादा पॉजिटिविटी भी नहीं रहेगा आपका हाथ में। लेकिन इसमें कुछ रेखा है, ये त्रिशूल बनाते हुए दिख रहा है मेरे को। ये अगर छोटा सा होता, देखो त्रिशूल ऐसा होता है जो तीन ये होता है तो तीन एक जैसा होना चाहिए, लेकिन एक जैसा नहीं है, एक बड़ा है, एक इतना सा, एक न, इतना सा है, तो ये त्रिशूल नहीं है। जो भी हो, नीचे से एक रेखा जा रहा है लाक लाइन, ये एक, ये एक और ये दूसरा एक, इधर से भी एक छोटा सा है। तो अपना आपका जो काम जो है वो एक बार में सॉल्व नहीं कर पाओगे आप, रुक रुक के काम चलेगा और रुक रुक के हो, हो सकता है और रुक रुक के भी होगा, क्योंकि देखिए पहली जो रेखा है ये, ये अच्छा है, इसको सपोर्ट ये मिल गया है, लेकिन ये जो दूसरा रेखा है इस टाइम पे जाके लगभग 28/9 के बाद आप जो काम कर रहे हो जिसका थ्रू आप अभी चल रहा है वो पूरा टोटल छोड़ के दूसरा काम पकड़ना पड़ेगा, दूसरा काम से आपको चलेगा। देखिए ये जो दर्शा रहा है ऐसा ही को रेखा है, दूसरा जो रेखा है इसमें, और हार्ट लाइन से एक रेखा निकाल कर इधर आ गया और ये आपको माइंड लाइन को टच कर रहा है। तो इसका मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा इमोशनल आप हो जाएंगे, कभी ना कभी ज़्यादा इमोशनल हो जाएंगे। लेकिन ये अगर इधर से जाकर ये आपको मार्स माउंट को टच करे या मार्स माउंट से आकर के हार्ट लाइन को टच करे तो परेशानी को ज़्यादा बढ़ावा देता है, कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा क्रिएट कर देता है, इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट कर देता है जी इन लोग सोच नहीं पाता है क्या करूँगा और क्या कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, यही क्वेश्चन का आंसर इन लोगों का नहीं मिलता है। इसीलिए ज़्यादा परेशानी हो जाता है और ज़्यादा खुद ब खुद परेशानी में डाल देता है खुद ब खुद को। दूसरा जो बात है, इधर से जो कोई रेखा निकाल कर इस तरह बहुत एक रेखा नहीं जा रहा है, दो तीन रेखा ही जा रहा है, तो ऐसे अगर किसी में गे हो तो इनका मतलब है कल्पनाएं अधिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा कल्पना कर लेता है। लेकिन हर एक कल्पनाएं इन लोगों का कामयाबी नहीं होता है। ज़्यादा कल्पना करता है, ज़्यादा प्लानिंग करता है, ज़्यादा आइडियाज़ लगा देते हैं, लेकिन हर एक आइडियाज़ हर एक प्लानिंग काम में नहीं लगता, ऐसा हो जाता है। इन लोगों का जो अफेयर्स हो जाता है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा से ज़्यादा टूटने का संभावना ही ज़्यादा दिखाई देता है। अफेयर्स हमेशा के लिए बना नहीं रहता है। तो ये कहीं ना कहीं फैमिली लाइफ के लिए भी अच्छा नहीं है, फैमिली लाइफ के लिए भी थोड़ा बहुत परेशानी में डाल देता है। लेकिन जो मार्स है वो बहुत अच्छा डेवलपमेंट है, इतना भी ज़्यादा नहीं है लेकिन मीडियम टाइप के डेवलपमेंट है, तो फैमिली लाइफ खास करके थोड़ा बहुत अच्छा होगा आपका। बहुत ज़्यादा परेशानी जो कर रहा है आपका हाथ में वो रहा आपका सैटर्न लाइन। ये सैटर्न हॉरिजॉन्टल लाइन जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा परेशानी आपको बत, आ, अभी का वक्त में कर रहा है। तो इसके लिए क्या हो रहा है, आपको सोसाइटी से दूर अकेला रहना पड़ रहा है, खुद को कभी ना कभी किसी का साथ जो आ, आप जाते हो तो उसमें आपका मन नहीं होता है जो किसी के साथ जाओ कुछ करूँ, तो अकेला रहने की ज़्यादा कोशिश कर लेते हो, पहली बात। दूसरा बात, इतना ज़्यादा अकेला हो जाते हो कि निराश हो जाते हो कभी कभार। तीसरा बात है, देखिए ये रेखा अगर किसी का हाथ में होता है तो भागा दौड़ बहुत चालू रहता है, इधर उधर भागते रहता है, लेकिन कोई काम नहीं होता। जो काम करता है उसमें परफेक्ट सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है, मेंटली टॉर्चर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसके थ्रू ये हमेशा के लिए परेशानी और तनाव में रहता है इन लोग बहुत ज़्यादा। काम के मामलों में रुकावट बार बार आता है, एक काम छोड़ के दूसरा काम, दूसरा काम छोड़ के तीसरा काम करने के लिए मजबूर हो जाता है ये लोग। तो ये कहीं ना कहीं आपको रेमेडीज हमेशा के लिए करना चाहिए।
आप शादी के बारे में बोले थे, जो लाइफ कैसे होगी, मैरिज लाइफ। मैरिज लाइफ देखने के लिए तीन माउंट देखना पहले ज़रूरी है। पहले तो देखना पड़ेगा आपका जो वेनस माउंट है बहुत अच्छा है, इसका साथ साथ ये जो माउंट है गुरु माउंट भी बहुत अच्छा है, इतना भी ख़राब नहीं है, ये भी मीडियम टाइप का है। तो ओवरऑल बोलूँगा तो बहुत अच्छा रहने वाला है आपका जो मैरिज लाइफ होगा वो बहुत अच्छा रहेगा। पहले बात, किस किस फील्ड में आप कामयाबी हो गए ये बोला था आप। देखिए, आप अगर मैं दो तरीक़े से बोल सकता हूँ, जॉब या नौकरी या बिजनेस। तो आप अगर किसी भी फील्ड में जाओ, मान लीजिए आप अगर जॉब की साइन, जॉब की फील्ड में गए हो, अगर जॉब की साइन आपका हाथ में है तो ये बहुत अच्छा तरीका से है। और दूसरा जो है ये भी बहुत अच्छा है, इतना भी ख़राबी इसमें नहीं है। तो आप दोनों से भी कोई भी एक प्लेटफॉर्म को चूज़ कर सकते हो, लेकिन दोनों ही आपको एक जैसे होगा, क्योंकि ये भी थोड़ा बहुत रुक रुक के चल रहा है, ये भी थोड़ा बहुत रुक रुक के चल रहा है। तो बिजनेस में, बिजनेस में भी आप वैसे ही रिजल्ट लाओगे जैसे ही आप जॉब में लाओगे, तो दोनों ही आपको अच्छा रहेगा आपके हाथ में। आपको लाइफ पार्टनर कैसे होगी, कैसे होगा ये आप बोला था। देखिए, पहली बात तो आपका जो वेनस माउंट है बहुत अच्छे तरीके से दिख रहा है, और ये जब अच्छा रहता है तो किसी का खुद का लाइफ पार्टनर मिल जाता है, खुद का चॉइस का। तो ये दोनों अगर अच्छा होता है तो उन लोगों का जो लाइफ पार्टनर है वो हैंडसम होता है। इसमें एक जब साइन मेरे को दिख रहा है, लगभग 25 के आसपास आपको कोई प्रॉब्लम हुई थी पहले, जिसका थ्रू आप थोड़ा बहुत डिस्टर्बनेस फील कर रहे हो, अभी भी है, अभी भी थोड़ा बहुत है, इसका थ्रू थोड़ा बहुत प्रॉब्लम अभी भी चल रहा है आपका। जो भी हो, आपका जो माइंड लाइन है सुस्पष्ट तरीका से दिख रहा है, बहुत फ्रेशली स्मूथली चल रहा है। ऐसे अगर किसी का माइंड लाइन हो गया है तो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है इन लोग, हर एक काम हमेशा हमेशा के लिए सोच समझ के करता है और कोई भी काम आधा अधूरा नहीं छोड़ता है, हर एक काम पूरा करके ही छोड़ता है। और हमेशा के लिए ये ध्यान रखते हैं जो कोई काम कैसे क्लियर किया जाए, तो ये धैर्य के साथ हमेशा काम करते रहता है। और ये अगर किसी का होता है तो इंटेलिजेंट बहुत अच्छा होता है और बहुत ज़्यादा दिमाग वाला होता है। तो इन लोगों का जो टैलेंट है बहुत ज़्यादा रहता है और दिमाग इतना तेज़ रहता है कि एक साल पहले आप कोई कुछ बात बोल दिया तो एक साल बाद में जाकर भी इन लोगों का याद रहता है हमेशा के लिए वही बात को।
लेकिन इधर एक प्रॉब्लम और क्रिएट कर रहा है ये राहु रेखा ने। आपको राहु रेखा माइंड लाइन को टच कर गया और एक राहु रेखा इधर तो आपको हार्ट लाइन को भी टच कर गया। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा परेशानी ये क्रिएट कर देता है, कन्फ्यूजन ज़्यादा तैयार कर देता है, क्या करूँ क्या ना करूँ, क्या करना चाहिए, इसी को लेकर। मैं पहले एक बार बोला था इस रेखा को, तो same to same situation create कर देता है। अचानक कोई दुर्घटना हो जाना, अचानक घर में कुछ हो जाना, अचानक तबीयत बिगड़ जाना, ये सब यही दर्शाता है। तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं देता है। इसका रेमेडीज करने के लिए पहले तो आपका इसका रेमेडीज करना पड़ेगा, ये क्योंकि ये ठीक होने से ये धीरे धीरे ठीक हो जाता है। मंगल पर्व जब खराब खराब होना लगता है, होने लगता है, तब भी ये राहु रेखा ज़्यादा अग्रेसिव हो जाता है, जो भी हो। पहली बात। दूसरा बात तो ये देखिए आपका जो लाइफ लाइन है ये भी स्मूथली चल रहा है। अभी 27 का उम्र बोला तो ट्वेंटी सेवन में जागवा लगभग 28 का पास जाकर थोड़ा बहुत परेशानी आपको होगा, 32 के आसपास जाके एक प्रॉब्लम होगा, 34 के आसपास जाके एक प्रॉब्लम है। तो ये जाकर इतना सा प्रॉब्लम है और आगे जाकर स्मूथली चल रहा है, तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाला है आपका लाइफ में। बात करूँ तो जुपिटर की, जुपिटर माउंट जो है वो भी बहुत अच्छा है, दो एक रेखा ही है। तो ये जो रेखा है आपका ऊपर की तरफ जा रहा है, ये कभी ना कभी आपको थोड़ा बहुत ईगोइस्टिक बना देगा, ईगो प्रॉब्लम आपका अंदर ज़्यादा रहेगा। लेकिन और एक खास बात ये है कि खास बात ये है कि ये आपको कभी भी अपना सोसाइटी में नाम खराब नहीं होने देगा, ये बहुत अच्छा साइन है। इसका साथ साथ देखिए आपका जो जुपिटर माउंट है वो बहुत अच्छा है। जुपिटर माउंट अगर किसी का बहुत अच्छा हो तो नॉलेजेबल पर्सनालिटी होता है, फैमिली लाइफ, मैरिड लाइफ ज़्यादा से ज़्यादा हैप्पी होने लगता है इन लोगों का। अगर किसी का ये बहुत अच्छा हो गया जुपिटर माउंट तो इन लोग शांत होता है, कोई भी काम बहुत ज़्यादा सोच समझ के करता है, धार्मिक ज़्यादा होता है, ज्ञानी होता है, सम्मान बहुत ज़्यादा मिलता है अपना सोसाइटी से, और शादी के बाद इन लोगों का लाख चमकता है, ज़्यादा से ज़्यादा देखा गया है। तो ये भी बहुत अच्छा है। इसका साथ साथ शनि का बात करूँ तो शनि अच्छा नहीं है, क्योंकि माउंट का जगह की कम हो रहा है धीरे धीरे, और ये भी बहुत अच्छा सा नहीं चल रहा है। तो शनि अगर ख़राब हो गया तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में डाल देता है, भागा दौड़ ज़्यादा लग देता है, ज़्यादा लग जाता है, कहीं ना कहीं परेशानी ज़्यादा हो जाता है इन लोगों का, आँख में प्रॉब्लम होना लगता है, जो घर में हमेशा के लिए उटपटांग हरकत होने लगता है, और जो टेंशन है वो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाता है, और आप कहीं पे भी जाओ उसमें आपको शांति नहीं मिलता, और कोई भी काम करो उसमें बार बार चेंजेस आने लगता है, ये आपका शनि दर्शाता है। दूसरा बात जो है ये बहुत अच्छा है, इतना भी ख़राब नहीं है, थोड़ा बहुत डाउनफॉल हुआ है लेकिन ये ज़्यादा ख़राब नहीं है। थोड़ा बहुत डाउन होने से क्या होता है, जो पैसा जो है ज़्यादा खर्चा होने लग जाता है, लेकिन ओवरऑल बोलूँ तो अच्छा है। तो अगर ये माउंट किसी का बहुत अच्छा हो गया तो ये लीडरशिप क्वालिटी का होता है, इच्छा शक्ति प्रबल, इच्छा प्रबल होता है इन लोगों का, और जो बोलता है वही करेक्ट करेक्ट बोलता है। अपना फैमिली को लगभग खास करके अपना पिता का साथ कभी भी मतभेद नहीं होता, और जिन लोगों का ये रेखा अच्छा होता है उन लोगों का govt job भी मिल जाता है। अतः वो बुध माउंट के ऊपर, बुध माउंट अगर किसी का अच्छा होता है तो मेधावी होता है, कलाविद होता है, ज्योतिष शास्त्रों, गणित शास्त्रों इत्यादि विषय के ऊपर इन लोगों का बहुत ज़्यादा सीखने का जो चाहत है बहुत ज़्यादा रहता है। और अपना वाणी में हमेशा के लिए मिठास रखते हैं ये लोग, सबका साथ मिलना जुलना, सबका साथ चलना ये हमेशा के लिए। लेकिन सोसाइटी में ये कभी कभार अकेला फील करेगा और कभी कभार कभी किसी किसी के साथ किसी किसी का साथ चलने भी लायक बन जाएगा, यही होता है इनका साथ। और अपना जो आईक्यू लेवल है, जो स्मृति शक्ति है, इन लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा रहता है हमेशा के लिए, जिसका बुध माउंट अच्छा होता है। और सबका साथ योगायोग, सबका साथ हमेशा के लिए कॉन्टैक्ट रखते हैं ये लोग। देखिए दूसरा जो बात है, आप जिसका साथ मिलोगे उन लोग कभी कभार कम आपका बातों से उन लोग संतुष्ट नहीं होगा, ये दर्शा रहा है, क्योंकि ये जो माउंट है बहुत अच्छा नहीं है। आपका बात खुल करके किसी का सामने ज़्यादा नहीं रख पाओगे, थोड़ा बहुत रख पाओगे, लेकिन कोई कोई मान लेगा और कोई कोई नहीं मानेगा। चंद्र माउंट है आपका हाथ में ज़्यादा अच्छा नहीं है, ये भी डाउनफॉल हो रहा है, तो कहीं ना कहीं टेंशन इतना ज़्यादा क्रिएट हो जाएगा आपका ऊपर, जिसको लेकर आप ज़्यादा हमेशा के लिए तनाव में रह सकते हो। और 10 मिनट पर 10 मिनट बाद बाद आपका जो थॉट्स है, आपका जो सोच है, वो चेंजेस होने लग जाएगा, ये हो सकता है आपका साथ। ओवरऑल बोलो तो शुक्र माउंट इतना भी ख़राब नहीं है, ये बहुत अच्छा है। तो इन लोगों का जो प्रेम प्यार ये हमेशा के लिए मिलता है, और ये जो परिवार और फैमिली का जो स्थिति है, जो इकोनॉमी का, वो हमेशा के लिए तंदुरुस्त रहता है, अच्छा रहता है। अट्रैक्टेड बहुत ज़्यादा हो जाता है किसी का अगर ये माउंट बहुत अच्छा हो गया हो। आप जो बात रखते हो किसी के सामने वो हमेशा के लिए लॉजिक के साथ रखते हो, तो इसके लिए भी वो अच्छा होगा।
इधर जॉब साइन भी है तो कहीं ना कहीं आप इंटेलिजेंट भी हो और मैनेजमेंट क्षमताएं भी आपका अंदर होगा, ये दर्शा रहा है। क्योंकि ये उंगली में गैपिंग भी मेरे को ज़्यादा नहीं दिख रहा है, तो आप कभी ना कभी ज़्यादा से ज़्यादा मैनेजमेंट क्षमता ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा आपका अंदर। लेकिन उंगली का नोट्स जो है ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं है, तो कन्फ्यूजन कर देने वाला लाइफ होता है और अपना बात को आप स्पष्ट तरीका से, सुस्पष्ट तरीका से सबके सामने नहीं रख पाओगे। थोड़ा बहुत टिल्टेड हो रहा है इसका ऊपर, तो कहीं ना कहीं भय डर ज़्यादा पैदा होगा आपका अंदर। और ये भी कभी ना कभी ना कभी थोड़ा बहुत बैंडेड है। ये अगर किसी का ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बैंडेड हो गया हो तो इसका मतलब है थोड़ा बहुत केयरलेस टाइप का हो जाता है इन लोग। लेकिन केयरलेस हो जाता है ये बात तो सही है, लेकिन इसका साथ साथ कोई गुण भी रहता है इनका अंदर। देखिए इनका जो अपना जो इच्छा है मन के अंदर, वो उसका वर्णन उसका वर्णन करता है। यश पाने की जो चाहत है वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है इन लोगों के अंदर। ये खड़ा रेखा है तो इंडिपेंडेंटली वर्क करने का इच्छा है बहुत ज़्यादा रहता है आपका अंदर, हमेशा के लिए बिजनेस क्वालिटी का होता है। उंगली जो है ये थोड़ा बहुत लंबाई दिख रहा है मेरे को, इस उंगली से इस उंगली, तो दूसरों से के दूसरों से काम करवा के लेने के लिए माहिर होता है इन लोग, क्योंकि दूसरा से काम करवाने में माहिर होता है इन लोग, पहली बात। दूसरा बात, फैमिलियर बहुत ज़्यादा होता है और बात बहुत अच्छा तरीके से रख देता है किसी का सामने। इसीलिए इन लोगों को देखो तो हमेशा के लिए लव मैरिज की चांसेस ज़्यादा रहता है। आपका हाथ में तो नहीं दिख रहा है अभी फ़िलहाल, लव मैरिज नहीं दिख रहा है, जो भी हो। देखिए और एक बात, ये उंगली अगर इससे थोड़ा बहुत छोटा हो गया तो मैनेजमेंट क्षमताएं बहुत कम होता है, नेगेटिविटी ज़्यादा बढ़ जाता है अपना अंदर, और ख़ुद चाहते हुए भी ज़्यादा से ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाता है, क्योंकि हमेशा के लिए इन लोगों का चाहत जो है बहुत ज़्यादा रहता है, हमेशा के लिए लड़ाई करने का जो इच्छा है और लड़ाई करके अपना सोसाइटी में जीने का जो इच्छा है इन लोगों का ज़्यादा रहता है समाज में। जो भी हो, आशा करता हूँ आपका जो, और देखिए ये एक एम साइन भी बना हुआ है, तो कहीं ना कहीं खुद से खुद का दम पर आप आगे बढ़ जाओगे, किसी का हेल्प ना लेकर, और किसी का हेल्प लेने की चाहत भी आपका अंदर ज़्यादा नहीं है। जो भी हो, आशा करता हूँ आपका जितना भी क्वेश्चन था उसका थ्रू एक आंसर मिल गया हो आपका। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर करें। नमस्कार।